Hello friends, welcome to my Study Fit Of Physical Education channel. दोस्तों, जैसा कि आप अपना रिजल्ट देख लिए होंगे, MPTET varg 2 एंड वर्ग 3 शिक्षक पात्रता परीक्षा 2023 का रिजल्ट आउट हो गया है। सभी अपना अपना रिजल्ट देख लिए होंगे। जो क्वालिफाइड है वो मेन एग्जाम की तैयारी में अभी से जुट जाइए और इसका रिजल्ट देखने के लिए E S B dot M P dot G O V dot in official website पर जा करके आप अपना फाइनल रिजल्ट देख सकते हैं। तो दोस्तों, अब आपके पास समय नहीं है, अब आप चुप मत बैठिए, क्योंकि जो भी क्वालिफाइड हो गया है मेन एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे से कीजिए, क्योंकि मौका बार-बार नहीं मिलता है। जो क्वालिफाइड हो गया है वो मेन एग्जाम की तैयारी अच्छे ढंग से कीजिए, अभी से शुरू कर दीजिए। और जो क्वालिफाइड नहीं हुआ है वो भी अब और मन लगा करके अपने कमियों को दूर करते हुए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दे। और दोस्तों, मेन एग्जाम की तैयारी में आपको ज़्यादा समय मिलने वाला नहीं है, इसलिए आप इंतज़ार मत कीजिए कि सिलेबस आएगा तब हम तैयारी करेंगे, फॉर्म अप्लाई कर लेंगे तब हम तैयारी करेंगे। तो दोस्तों, इंतज़ार करने वालों को सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ जाते हैं। तो इंतज़ार मत कीजिए, अभी से लग जाइए। जो आपके पास मटेरियल है, जो भी चीज़ें हैं, और वहीं से शुरू कीजिए और जो भी टॉपिक पढ़िए पूरा क्लियर करते जाइए। और जब आपका फॉर्म अप्लाई होगा, जब नोटिफिकेशन आएगा मेन एग्जाम की फॉर्म की, तो वहाँ पे आपको सिलेबस प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो आपका सिलेबस जो आपका सब्जेक्ट है उसी में से रहेगा, कहीं बाहर तो रहेगा नहीं। इसलिए आपने जो सब्जेक्ट की तैयारी की है उसी सब्जेक्ट की मेन सब्जेक्ट पर अभी आप ज़्यादा फोकस कीजिए और एक एक टॉपिक को गहराई से देखिए, क्योंकि आप देख चुके हैं कि शिक्षक पात्रता परीक्षा MPTET varg 2 एंड वर्ग 3 में क्वेश्चंस का लेवल क्या था, क्वेश्चंस का लेवल वर्ग 3 का क्या था, जो प्राइमरी लेवल पे है उसका क्वेश्चन का लेवल कितना हाई था। तो इस आधार पर आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन ऊपर ऊपर से पूछ नहीं रहा है, आपको डीपली पढ़ना पड़ेगा। और दोस्तों, मेन एग्जाम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर स्कोर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को आपको स्कोर करना है, क्योंकि जितना सीट है उससे ज़्यादा तो लेगा नहीं।
सीट जितना है उससे ज़्यादा लेगा नहीं, इसलिए आप जितना ज़्यादा नंबर लाएंगे, जितना ज़्यादा आप स्कोर कर पाएंगे, उतना ही आपके लिए पॉजिटिव होगा। तो एकदम कमर कस के रेडी होकर के अभी से लग जाइए। जब तक एग्जाम नहीं हो जाता तब तक पूरे मन से लगे रहिए। ज़्यादा चिंता करने की भी ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि डिप्रेशन में कोई चीज़ अच्छा नहीं होता। मन को हल्का कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, ध्यान कीजिए और मन को शांत कीजिए। और जब तक मन हल्का रहेगा तो मन आपका एकाग्र रहेगा, एकाग्र रहेगा तो आप अच्छे से उसे पढ़ पाएंगे। चार घंटा की पढ़ाई को एक घंटे में ही पढ़ लेंगे, क्योंकि बुक लेकर के आप बैठे रहेंगे पाँच छः घंटा और आउटपुट उसका कुछ नहीं मिलेगा। आउटपुट आपको मिलना चाहिए। फालतू का पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है। फोकस्ड होके पढ़िए, फोकस्ड होके पढ़ेंगे तो चार घंटा की पढ़ाई दो घंटा में पढ़ेंगे। इसलिए कूल माइंड से अभी से लग जाइए, क्योंकि दोस्तों जब एग्जाम आपके सर पे होता है उस टाइम आप प्रिपरेशन करते हैं तो आपके ऊपर मानसिक प्रेशर होता है। उस प्रेशर के चलते आप चीज़ों को अच्छे से समझ नहीं पाते हैं। अभी आप प्रिपरेशन करेंगे तो एक एक पॉइंट को समझते चलेंगे, आपके ऊपर परीक्षा का मानसिक प्रेशर नहीं रहेगा। अब मेंटल प्रेशर आपको अच्छे से पढ़ने नहीं देता है। आप सोचेंगे कि एग्जाम का डेट आ गया पंद्रह दिन पहले हम उसको पढ़ लें, तो ऐसे में आप क्वालिफाई नहीं कर सकते, क्योंकि पढ़ने से ज़्यादा प्रेशर आपका एग्जाम इतना दिन बाकी है, एग्जाम इतना दिन बाकी है, ये ज़्यादा आप सोचते हैं। इस कारण से आप टॉपिक को अच्छे से क्लियर नहीं कर पाते। इसलिए अभी से लगिए, एग्जाम की चिंता किए बिना एक एक टॉपिक को कवर कीजिए, उसका एमसीक्यू प्रैक्टिस करिए। हमारे चैनल पे Physical Education के सभी कंपटीशन एग्जाम की बेहतरीन तैयारी किया जाता है, तो मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे आप प्रैक्टिस कीजिए। और सभी थ्योरी सेशन भी दिए गए हैं एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के प्रैक्टिस दिए गए हैं एंड टॉपिक वाइज एमसीक्यू के प्रैक्टिस दिए गए हैं और डेली बेसिस पे मेरे चैनल पे एमसीक्यू प्रैक्टिस कराया जाता है। तो सभी चीज़ें क्लियर है। चैनल के Playlist में जाइए, जो भी Physical Education का छात्र होगा अदर सब्जेक्ट का अपने हिसाब से आप करिए, बट Physical Education के लिए मेरे चैनल पे सभी प्रकार के वीडियोज अवेलेबल हैं। तो दोस्तों कौन-कौन कितना हासिल किया है स्कोर और कौन-कौन स्टूडेंट पास हुए हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए Physical Education के कैंडिडेट। तो दोस्तों एक अच्छे मोटिवेशन के साथ कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती। तो लहरों से मत डरिए कि क्या होगा, बस कोशिश करते रहिए, अवश्य सफलता मिलेगी। क्योंकि बार-बार मौका नहीं आता। एक बार मौका चले जाने पर दूसरा मौका आने में आता भी है तो बहुत देर बाद आता है। तो इस सुनहरे मौके को अपना सुनहरा मौका बनाइए, स्वर्णिम अस्त्र बनाइए और अभी से लग जाइए, क्योंकि टाइम ही सब कुछ है। टाइम इज़ मनी, यानी आप टाइम का सही उपयोग करना सीख गए तो आपके पास सब कुछ है। तो दोस्तों, इसी मोटिवेशन के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।